हाँ जी बेटा जी नमस्कार। बच्चों एक क्वेश्चन ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੇਖੇ ਕੀਤੇ ਵੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੱਲ ਕਰਨਾ, ਪਰ ਬੱਚੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਬੱਚੋ ਤੁਸੀਂ NDA ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ JEE Mains ਦਾ ਟੈਸਟ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਬੱਚੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਟੈਸਟ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੋ ਇਹਨੂੰ ਆਬਜੈਕਟ ਟਾਈਪ ਨਾਲ ਹੱਲ ਕਰਦੇ, ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਆਨਸਰ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਖੀਦਾ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਤੇ ਬੱਚੋ ਇਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹ ਹੈ, ਆ ਦੇਖੋ ध्यान से बेटा जी, लिखना कैसे हमने, देखो dx over x, x की पावर n प्लस वन, जितनी पावर है ना उसका तो पहले लिखो आप वन बाई एन, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आपको। फिर आगे आएगा लोग, आगे क्या आएगा लोग। अब अगर x की पावर n प्लस वन है, प्लस वन, तो बेटा जी अगर प्लस हुआ ना तो वो आएगा नीचे, अगर प्लस है तो बच्चा बेटा जी वो आएगा नीचे, ऊपर क्या आएगा, ऊपर आएगा x की पावर n और साथ में प्लस सी। अभी समझ गए बेटा? हाँ। नेक्स्ट बच्चों देखो ध्यान से, आगे क्या आए, इधर इक्वल टू, अगर बेटा जी इधर भी पावर n है, अगर n है तो बेटा वन बाई एन आएगा, वो तो है ही है, लोग आएगा। अभी नीचे देखो x की पावर n माइनस वन है, बस आपने ये ध्यान रखना कि अगर प्लस है तो वो नीचे आएगा, अगर माइनस है तो बेटा जी ये ऊपर आएगा। बस x की power n minus one over x की पावर n प्लस सी। अब आगे देखो ध्यान से बेटा जी, अभी क्या है, ये x क्यूब है, बिल्कुल ये नीचे आएगा वन बाय थ्री, ऊपर लोग। अब देखो अब ये प्लस है, अगर प्लस है तो आपको मैंने बताया कि वो नीचे आएगा, क्या आएगा नीचे, ऊपर एक्स क्यूब प्लस सी। और बेटा जी लास्ट वन देखो, x six minus one, power कितनी है सिक्स है, तो बेटा जी वन बाय सिक्स आएगा, लोग आएगा, क्लियर है। कैसे आएगा, x सिक्स है, x सिक्स, तो बेटा जी ऊपर देखो अगर माइनस है तो वो ऊपर आएगा, x six minus one over x की power six plus c. I think so simple. आपने दो बातों का ध्यान रखना बच्चों, पहली बात की पावर कितनी है और प्लस है, जितनी पावर है वही आएगा वन बाय एन। जब इधर थ्री पावर थी वन बाय थ्री, सिक्स पावर थी वन बाय सिक्स। दूसरा अगर प्लस है तो नीचे आएगा, अगर माइनस है तो बेटा जी ये ऊपर आएगा। थैंक यू सो मच बच्चों।